So what's up boys and girls तो IIT, NIT, GFTI जो कि josaa के अंतर्गत आपको एडमिशन मिलती है NSUT, DTU और ट्रिपल IT और IGT, DTU W ये आपको jac delhi में मिलती है। तो आपको किसमें जाना चाहिए इस वीडियो में आपको पूरी तरह से एक्सप्लेन करके मैं बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। ओके, तो पहले चलते हैं कि हम लोग को कॉलेज कैसे डिसाइड करना चाहिए, how to decide college. तो देखो इसका जो मेन हम लोग देखें तो कुछ क्राइटेरिया जो है वो डिसाइड करती है, for example fee, placement, distance जो कि तुम्हारे घर से है, और एक्सपोज़र। एक्सपोज़र का यहाँ पे मतलब है कि तुम बाहरी वातावरण में कितने एक्सपोज हो रहे हो, कहाँ वैसा ढंग रंग ये सब सीख रहे हो, तुम्हें ब्रांच कैसी मिल रही है, और एल्यूमिनस हिस्ट्री क्या है, मतलब वहाँ से कैसे पास आउट हो चुके हैं। तो इन सारे चीज़ पे डिस्कस करेंगे, लेकिन एक बेसिक सी क्राइटेरिया मैं बताना चाहूँगा कि ब्रांच से रिलेटेड। ओके, कि ब्रांच तुम्हारे अगर मान लो कि मनपसंद ब्रांच अगर तुम्हें IIT Delhi, I, sorry, I I T, N I T, triple I T, G F T I में मिल रही है, लेकिन अगर N S U T, D T U में तुम्हें मनपसंद ब्रांच नहीं मिल रही है तो तुम्हें I I T, triple I T, G F T I और एन I T में ही जाना चाहिए। लेकिन अगर तुम्हें dtu में अगर मनपसंद ब्रांच मिल रही है और I I Ts, N I Ts में नहीं मिल रही है तो तुम्हें dtu में जाना चाहिए। ओके, तो ये ब्रांच के रिलेटेड है कि तुम्हें जिसमें ब्रांच अगर मनपसंद लायक मिल रही हो तो ये तुम उसमें जा सकते हो, अगर, अगर दूसरे में नहीं मिल रही हो। और अगर और सभी क्राइटेरिया सेम है कि तुम्हें सपोज सेम ही branch N I Ts, triple I Ts में भी मिल रही हो और उधर तुम्हें dtu में भी मिल रही हो, तो क्या होगा, उन सभी पे अभी डिटेल्स के डिस्कशन करते हैं। ओके, तो देखो फ़ी स्ट्रक्चर की बात करते हैं अगर हम josaa की, तो josaa में मेनली यानी कि I I Ts, N I Ts, triple I T, तो ये मे, मेनली बेसिक जो आपका ये रहता है वो रहता है बासठ हज़ार पाँच सौ ट्यूशन फ़ी। उस पर आपका ट्यूशन फ़ी के अलावा हॉस्टल फीस ये सब लगा के अबाउट नाइन्टी टू एट्टी लाख हो जाता, नाइन्टी टू एट्टी थाउजेंड हो जाता है। और अगर हम jac delhi की बात करें तो यहाँ पे तो बेसिक ट्यूशन फ़ी ही आपका वन लाख अराउंड रहता है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड। तो अगर हॉस्टल फ़ी ये सब इंक्लूड कर दिया जाए तो वन पॉइंट टू लाख के अराउंड अप्रॉक्स जाएगा ये, चाहे आप वन लाख से कम फैमिली के नीचे आते हो या फिर वन से फाइव के बीच में या फिर फाइव से ज़्यादा, तो ये फिर भी आपका one point one point two lakh पर सेम, ओके, पर सेमेस्टर ये लगेगा ही। लेकिन अगर josaa की बात करें तो वहाँ पे आपको ज़्यादा नहीं, अगर वन लाख से कम है तो आपका थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड में काम चल जाता है, और अगर टू से वन लाख से फाइव लाख के बीच में है तो आपको फोर्टी फाइव टू सिक्सटी के बीच में काम चलता है, और अगर आपका फैमिली इनकम अबव फाइव लाख है तब आपको सेवन, तब आपको पूरे ninety two one lakh rupees देने पड़ते हैं। लेकिन josaa jac delhi की जो है वो फ़ी बहुत ज़्यादा है। Okay, one of the famous YouTuber जो कि aman dhattarwal हैं, वो हम लोग के बहुत ही रिस्पेक्टेबल, और वो भी dtu से ही पढ़े हुए हैं और उनकी आप और सभी चीज़ भी जानते ही हैं। तो और अब देखिए, अब ब्रांड वैल्यू की अगर बात करते हैं तो ब्रांड वैल्यू का क्या कहने का मतलब है कि iit और nit का टैग, वैसा आपको N S U T, DTU और ट्रिपल आई टी डी ये में नहीं मिलेगा। सपोज़ जैसे आप कहीं कोचिंग का क्लास इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े होंगे तो वहाँ पे आपको, आप यहाँ पे हम लोग को इस बात से फोकस नहीं रहता है कि किस टीचर को कितना आता है या नहीं आता है, बस हम लोग ये देखते हैं कि वो आई I T N है या फिर नॉन आई I T N है। आई I T N का एक अलग ही ब्रांड होता है, एन I T N का अलग ही ब्रांड होता है। अब ये उस समय तो आप नहीं पूछे थे क्लास ट्वेल्थ में टीचर से कि सर आपने कौन से कॉलेज से एन I T में किस आई I T से की, ट्वेंटी थ्री I I Ts हैं, लोएस्ट एन I T से भी वो कर सकते हैं या फिर टॉप आई I T से भी, तो ये तो हम लोग ने नहीं पूछे। लेकिन एक ब्रांड होता है कि मैं आई I T N हूँ, मैं एन I T N हूँ। ओके, सेम बात यहाँ पे अगर मैं बात करूँ N S U T D T U की, तो यहाँ ब्रांड वैल्यू आपको नहीं मिल पाती है। सपोज़ अगर आपको टीचिंग प्रोफेशन में उतना है, उतरना है तो आप प्लीज़ इस IIT और nit में ही एडमिशन ले, अगर लो ब्रांच में मिलता है तब भी, लेकिन अगर आपको टीचिंग लाइन में उतरना है तो इसमें भूल के भी नहीं ले। और अगर आपको सिर्फ प्लेसमेंट के नज़रिए से उतरना है तो जहां आपको अच्छी ब्रांच मिले, अगर सपोज कि इसमें अच्छी ब्रांच मिले तो इसमें ले लीजिए, अगर अच्छ-, और अगर इसमें अच्छी ब्रांच मिले तो इसमें ले लीजिए। ओके, तो ये हुई ब्रांड वैल्यू की बात। और हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में, जो कि डिस्टेंस फ्रॉम our home, हमारे घर से कौन सा ज़्यादा दूर है। फॉर सपोज कि अगर आपका घर जो है यूपी में है, ओके, और यूपी में अगर आपको I I T या एन I T nearest कहीं मिल रही हो तो आप वहाँ पे जाना प्रेफर कीजिए। फॉर सपोज आपको एन I T Allahabad मिल रही है तो आपको होम स्टेट कोटा से मिलेगी और ज़्यादा चांस रहती है कि आपको घर के नज़दीक ही हो। और अगर N S C to D T U की बात करें तो ये आपको दिल्ली में पड़ता है, ओके, तो ये भी दिल्ली थोड़ा सा ही दूर है। लेकिन अगर मैं दूसरी एक सिचुएशन लूँ कि सपोज़ आपको N I T, N I T Mizoram या फिर मेघालय मिल रहा है, तो ये तो अराउंड टू थाउजेंड किलोमीटर आप, आपके घर से दूर हो गया, और ये आपके घर से around five hundred within five, okay five तो बहुत ज़्यादा हो गया, लेकिन मैं मैक्सिमम मान के चल रहा हूँ, तो विद इन फाइव हंड्रेड किलोमीटर आपको N S U T D T U मिल जाएगा, तो आप अप डाउन भी कर सकते हैं, इसमें कोई ट्रबल नहीं होगा। तो जब अगर दूर, दूरी घर से ज़्यादा हो और सेम ब्रांच ये सब मिल रहा हो तो आप प्रेफर करें कि आपके नज़दीक वाले में जाएँ, अगर एन एस यू टी ये सब नज़दीक है, या फिर अगर आपको आई I T ये सब नज़दीक है, अगर आप किसी साउथ या फिर बहुत ही ईस्ट से बिलोंग करते हैं तो आप इसको I I T nearest I I T N I T को प्रेफर करें, ना कि ये N S U T D T U को। ओके, अब हम बात करते हैं सेकंड जो प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स की। तो प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स की जहाँ तक मैं बात करूँ तो प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स दोनों के ही अपने अपने जगह पे सही हैं, क्योंकि I I T N I T का तो अपना जो है ब्रांड है, टैग ब्रांड है, तो उसकी वजह से उसमें प्लेसमेंट भी बहुत अच्छी हो जाती है। और अगर N S C to D T U और ट्रिपल I D T की बात करें तो यहाँ पे चूँकि ये दिल्ली में है तो यहाँ पे एक्सपोजर बच्चों को ज़्यादा मिलता है, इस वजह से यहाँ पे भी कंपनीज़ बहुत अच्छी अच्छी आती हैं और प्लेसमेंट यहाँ से भी अप्रॉक्स आई आई टीज़ के लेवल की नहीं लेकिन एन आई टीज़ के लेवल की हो जाती हैं। अगर मैं बात करूँ लीज़र टाइम की, तो लीज़र टाइम मतलब कि आप किसमें कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ कर सकते हो, तो हाँ एन I T में आपको सेवेंटी परसेंट फ्री स्पेस मिलता है। वहीं पे आपको अगर एन एस यू टी ये सब की बात करूँ तो सिर्फ आपको thirty five to forty percent he leisure time मिलता है। आई आई टीज़ में भी आपको थोड़ा एन I T से कम ही मिलेगा, लेकिन एन I T में सबसे ज़्यादा मिलता है। और अगर मैं एक्सपोज़र की बात करूँ तो एक्सपोज़र देखिए, एक्सपोज़र किसी भी I I T N I T से ज़्यादा आपको N S U T D T U में हो, क्योंकि ये इंडिया के कैपिटल जो कि दिल्ली में है, ओके, कैपिटल में है। और ये सब कॉलेज सभी आपको स्टेट में है, तो इसलिए यहाँ पे क्या उतना एक्सपोजर नहीं मिल पाएगा, लेकिन यहाँ पे आपको एक्सपोजर मिलेगा ही। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है एक्सपोजर का। और अगर मैं बात करूँ कि एक्सपोजर की बात हो गई, अगर आपका चॉइस जो फाइनल जो डिसीजन है वो तो आप ही को लेना है कि आपको आई आई टीज़ में जाना है या फिर एन आई टीज़ में। अगर आपको ब्रांड के पीछे भागना है तो आप आई आई टीज़ एन आई टीज़ में जाएँ, अगर आपको ब्रांड के नहीं पीछे भागना है तो और सभी जो क्राइटेरिया मैंने बताए हैं उसे भी फॉलो करके आप N S T D T U triple I T D में एडमिशन ले सकते हैं। Okay, so final decision is yours. कहते हैं सुनो सबकी करो अपनी, तो बस वही बात यहाँ पे लागू होती है। So please subscribe to this channel and यार प्लीज़ लाइक करना और शेयर करना और कमेंट करके जरूर बताना तुम्हें वीडियो कैसे लगे, अगर किसी पॉइंट पे गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ करना। That's all for today everyone, thank you.